एक बान चरना, दुझे बान चरना एक बान चरना, दुझे बान चरना, तुझे बान पग नहीं धरना जिनकी ताने अनहत के पार पहुंचती हैं, जिनके सुर निर्वुन को भी सगुन कर देते हैं, जिनकी गायकी में कबीर का दर्शन भी है और मालवा की लोग धुने भी! हिंदुस्तानी शास्त्री संगीत में ऐसे महान गायक हुए पंडित कुमार गंधर्व नमस्कार, मैं हूँ गिर्जेश और आज मैं आपको सुनाओंगा पंडित कुमार गंधर्व की कहानी पंडित कुमार गंधर्व का जन्म 8 अप्रैल 1924 को करनाटक के बेलगाम में हुआ था बचपन से ही उनमें संगीत के सुर फूटने लगे थे उन्होंने सिर्फ 10 साल की उम्र में स्टेज पर अपना पहला कारिक्रम प्रस्तुत किया था इसके बाद पंडित कुमार गंधर्व ने जाने माने संगीत अग्य बी आर देवधर से संगीत की तालीम लेनी शुरू की सुनता है ग्यानी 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 ग् गुरू के आशिरवात से पंडित कुमार गंधर जल्द ही सिद्ध गायकों में शुमार हो गया है लेकिन दुर्भागे देखिए बहुत कम उमर में उनकी तबियक खराब हुई और ऐसी खराब हुई कि डॉक्टरों ने उन्हें गाने से मना कर दिया काफी लंबे समय तक पंडित जी शास्त्रे गायन से दूर रहे हलाकि बाद में उन्होंने वापसी भी की पंडित जी की कला और व्यक्तित्तो को समझने के लिए उनका ये आत्मकथ्य जानना जरूरी है जो बताता है कि पंडित जी का संगीत जोखिम और संगर्ष का संगीत था सब कुछ मैं कैसे जान पाऊंगा कितना ही ध्यान लगाया कितना ही ज्यान पाया संगीत के अगम्य रूप की थाह मैं अब तक नहीं ले पाया हूँ संगीत अमूर्त है उसके रागों और स्वरों का बोध हो पाना बड़ा दुसाध्य है मैंने बेशक विकट तालों की लयों की राह पकड़ कर खोजने की कोशिश की है अब तक न तो मैं उसकी थाह ले पाया हूँ नहीं छोड तक पहुंच सका हूँ पंडित कुमार गंधर्व की गयाकी की एक बहुत बड़ी खूबी यह थी कि वो घरानों में बंद कर नहीं गाते थे जी हाँ शास्त्री संगीत में घरानों का जो महत्व है वो आप बहुत भी जानते होंगे लेकिन पंडित कुमार गंधर्व ने डंके की चोट पर कहा कि वे घरानों की कूली गिरी नहीं करेंगे और कबीर को यूँ तो बहुत सारे गायकों ने अपने अंदाज में गाया है लेकिन जिस अंदाज में पंडित कुमार गंधर्व ने कबीर को गाया है वैसा शायद ही कोई गायक दा पाएगा संगीत के जानकारों में बहुत बड़ा वर्ग ऐसा भी है जो पंडिक कुमार गंधर्व की शास्त्री गायकी को उतना महत्व नहीं देता लेकिन उनके निर्बुन भजनों को उनकी निर्बुन गायकी को बहुत ही सम्मान की नजर से देखता है प्रभाश जोशी जी लिखते हैं कुमार गंधर्व सिर्फ गायक नहीं है कन्णड जिनकी मात्री भाषा है और मराठी दूसरी भाषा उन कुमार जी से आप हिंदी की भक्ती कविता पर चाहे जैसे बात कर लीजिए और कबीर पर तो उनका अधिकार हजारी प्रसाद दिवेदी से कम नहीं है कबीर को गायकर जैसी व्याक्या कुमार गंधर्व ने की है वैसा तो खैर कोई कर ही नहीं सकता दूसरे कई शास्त्री गायकों की तुल्ना में कुमार गंधर्व उँचे बैठते हैं क्योंकि वे कुली गिरी नहीं करते उड़ जाएगा उड़ जाएगा हंस अखेगा जगदर्शन का मेला 12 जन्वरी 1992 महज सरसर साल की उम्र में पंडित कुमार गंधर्व ने आखरी सास लेगी शास्त्री संगीत में उनके योगदान को देखते हुए भारत सरकार ने उन्हें पद्म भूशन और पद्म विभूशन से नवाजा शास्त्री संगीत में पंडित कुमार गंधर्व की गायकी को आगे बढ़ा रहे हैं उनकी बेटी कलापने कॉमकली, उनके पुत्र मुकुल शिवपुत्र और उनके पौत्र भूवनेश कॉमकली हमारी लिक्वेस्ट है कि आप हमारे साथ हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, आप हमारे साथ ट्विटर और फेस्बूक पे भी जोड़ सकते हैं